हेलो दोस्तों आज हम ठीज ग्रीन के बारे में बात करेंगे जब हम ठीज ग्रीन के बारे में बात करते हैं तो मैं आपको बता दूं कि ठीज ग्रीन को प्रमुख ब्रिटिस उदारबादी विचारक के तौर पर माना गया है इसके साथ ही दोस्तों अब हम इनके जीवन परचे की बात करते हैं तो इनका जो जन्म है वह 1836 में इंग्लेंड के यार्ग सायर के बिर्किन नामक स्थान पर हुआ था इनके पिताजी एक आधारों या संदेश के आधार पर जिया और इन्होंने जो अपना आरंभिक 14 वर्स है उसमें मात्र यह घर पर ही रहकर गया नर्जन किया था इसके साथ ही इन्होंने 1850 से 1855 में रिग्वी की अध्यन किया था और फिर 1855 में यह आक्सवर्ड विस्विद्याले में जाकर अ प्रध्जापक के तौर पर काम क करने लगे और इन्होंने इस बद पर 1868 तक काम किया इसके साथ दोस्तों में बता दूँ कि इन्होंने अपने जो अध्यापन कार्य है उसके साथ इन्होंने समाज सुधार के भी काम में लगे और इन्होंने इस अपने समाज सुधार के बतौलत इन्होंने ऑक्सफोर्ड टाउन में यह मेर के पद पर भी काम किया इन्होंने और उस दोरान इन्होंने सराब बंदी महिलाओं की अधिकार वै गरीबों के इस्तिती पर इन्होंने बात की है इसी के साथ जब हम इनके जीवन की बात करते हैं तो यह अपने जीवन में एक बहुत अच्छे समाज से भी वे समाज उधारक के तौर पर काम किया लेकिन दोस्तों जो ये महान समाज सेवक वे उधारवादी विशारक थे इनके 46 वर्स की तक में किया है तो इनकी प्रत्थम प्रमुक रचना थी वह थी 1880 में जो कि थी liberal legislation and the freedom of contract इसमें इन्होंने जमिंदारों का और असामियों के बीच में हुए समझोते का वर्मन किया है जिसमें इन्होंने कहा है कि असामियों ने जमिंदारों से समझोता किया था जिसमें कि उ उन्हें कि कुछ अपना जो था जो आपना फसर उगाते थे या किसी परकार का मतलब उसमें अच्छी तरह से उसको बटवारा किया जाए तो इसमें इस समझोते में इन्होंने इस चीज की पूरी तरह से बरनानिंग किया है अब हम इनकी दूसरी पर्मुक रचना की बात कर तो तीसरी रचना है दा लेक्चर ऑन दे प्रिंस्टिपल ऑफ पॉलिटिकल ऑबलीगेशन जिसमें इन्होंने जितनी भी प्रकार की राजनेतिक विचार है राजनेतिक सिधानते उसकी बात की है अब इसके साथ इनकी चौथी पर्मुक रचना की बात करते हैं तो वह है द राज के उत्पत्ति राज की प्रकृति वे आन्ने राजनेतिक सिधानतों का वर्णन करेंगे जब हम इनकी राज की उत्पत्तिक सिधानत की बात करते हैं तो इन्होंने तीच गिरिन ने राज की जो उत्पत्तिक सामाजिक समझोते का सिधान था उस सिधानत का इन्होंने करते हुई इन्होंने का हएं मतला हमनें किसी भी परकार समझते को नहीं माना है बल diamonds ने कहा है कि जो राज की उथपति करनी हुई हैं उसकी उथपति मात्र मानव सभाव वे मानव इच्छा के आधार पर हुआ है जिसमें वेक्तियों ने अपने सोभाव वे अपने इच्छा के द्वारा ही राज की उत्पति की है जब इन्हें अपनी आपसक्ताओं को पूरी करनी हुई तब इन्होंने राज की उत्पति की है अर्थात इसी परकार गिरिन ने को करताुभ जिसमें मसीन के अब जिसमान हो मसीन के समान होगा और मसीन का सबसे प्रमुक कार्य होता है है तो न बीचसलिब का सिवाए और इसलिए इनों कहा है कि जो राज है वह मात्र एक मसीन के समान है जो उसमें लोगों को कल्यान करेगी इसके साथ ही जब इनकी सक्ती की अधरना की बात करते हैं तो इन्होंने कहा है कि जो सक्ती है सक्ती को इन्होंने दिखा जाए तो उस हद तक माना है जब तक कि वह राज के वेक्तियों के ह सब्चान करें उनके हित्स में कारें शांस नवीवस्ता को अच्छी तरसे सुचारू रूफ से चला ले इसके साथ जब अनकी संप्रभुता की बात करते हैं तो इहोंने कहा है कि समपरबू होगा और वेक्तिके पास समपर्मूता होगी वह समपर्मू होगा लेकिन यहां पर यह नहीं कusedब कर सबसे ज्यादा समपर्मू होगा और राज ही समपर यानतियों पर अंकुछ लगाकर रखेगा व्यक्तियों के संभाव पर नियंद्रित कर रखेगा कि वह किस परकार अच्छा काम कर रहा है या बुरा काम कर रहा है तो यहां पर इन्होंने राज्य को सबसे ज़्यादा सक्ति साली माना है फिर इन्होंने वक्ति की बात की है इसके साथ जब हम इनकी सरकार की बात करते हैं तो इन्होंने सरकार में देखा जाए तो लोकतंत्र की बात की है जिसमें इन्होंने जनतंत्र या लोकतंत्र की बात की है जिसमें कहा है कि जो जनता है वह अपनी राइत करती है कि किस परकार सासन करना चाहिए या किसे सासन करना चाहिए तो यहाँ पर जितने भी सासन संदी अधिकार हैं वह जंता के पास होनी चाहिए इसलिए उन्हें प्रजातंत्र लोकतंत्र की बात की है इसके साथ ही जब हम इनके समानता की बात करते हैं तो इन्हों ने जो समानता के अधिकार पर कहा है कि समानता जो है वह इन्होंने नारी पूरुस इन सब को समान माना है तथा इन्होंने साफ साफ कहा है कि इस्त्री और पुर्ष जर्म से ही समान होते हैं इसमें किसी प्रकार की भेद नहीं होती है इसके साथ ही जब हम इनकी सोतंतरता की बात करते हैं तो इन्होंने दो परकार के सोतंतरता की बात की है जिसमें इन्होंने कहा है आं कि किसी भी कारी को किस तरह से कर सकते हैं तो इसमें कहा है कि हम अपनी हमारी जो आंत्रिक सोतंतरता है उसमें हमें अपनी मानसिक मानसिक जो सुभाव है उस पर हमें नियंत्रित रखना है और हमें सद भावना से कारे करना है और इसके साथ जो हम इनके बाहिय सोतंतरता की बात करते हैं तो बाहिय सोतंतरता में इनोंने कहा है कि यहां हमारी उन सवतंतरता से सम्मंदित है जिसमें हम किसी प्रस्थिती को निर्धायित करते है या उसके निर्मित करते है मतलब कि कहा है कि हम किस परकार अच्छे काम को करते हैं और उस प्रस्थिती को बनाते हैं या उस प्रस्थिती का निर्मान करते हैं तो इसमें इन्होंने वाहिये जो सतनता है उसमें इन्होंने एक अच्छे प्रस्तिती की बात कही है इसके साथ ही जब हम इनके न्याए की बात करें तो न्याए में इन्होंने कहा है कि पहले तो बता दो दोस्तों इनकी न्याए में ही इन्होंने कानून की बात की है इन्होंन जो प्रकृतिक कानून था उसको क्यों बनाय गया था और वह क्यों बना था वह मानव स्वभाव के द्वारा बनाया गया था और मानव समाज को नियंत्रित करने के लिए बनाया गया था तता इसी प्रकार इन्होंने प्रकृतिक कानून में कहा है कि प्रकृतिक कानून हमारे स सुभाबिक काईयों के द्वारा उत्वन हूई थी अगर हम प्रकृतिक नियमहों या कानून की MAN तो उस परकृती न्यायय तापित होग़ा सद्वाहिक की आज़ी के आग्या का पारन गख तो यति न्यायाएं करें जैसे कि नागरिक्ता पर थो उनों कुछ नहीं कि उसके साथ जब हम इनकी शंपत्ति के स्सिधान की बात करें कि संपति पी ने कहा है कि जो संपत्ति है जो बैखति के अंत्रिक वब बाहिये जैसे कि उनकी जो आर्थिक है मलगी राजनेतिक सामाजिक इनका विकास करती है और संपत्ति के वज़े से ही वेक्ति अपने मानसिक और आर्थ आपने सामाजिक विकास कर सकता है क्योंकि संपत्ति के बदौलित ही वो चाहे तो अच्छी ग्यान प्राप्त कर सकता है और आपने आपको अच्छा अच्छे काम के द्वारा मदद बना सकता है तो इन्होंने संपत्ति को मानव के चर्मुखा विकास या सरपक्षिय कल्यान में एहम माना है इसी के साथ हमने देखा कि इन्होंने इन्हें आप दोस्तों इनकी जो हमने सिधान्ती राज से समझेत विचार थे उसको हमने कर लिया स्थाता है अब मैं इनकी बताता हूँ जो प्रमुख सिधान थी वह इनकी उदार वादि ता वारा सिधान्त याॉदार वादि का सिधान अब मैं पता दू यहासा क्यूं हूँ, क्योंकि जो अठार्भी जो सतावदी थी वह क्रांती का काल माना गया था और उस समय कि जब हम बात करें तो उस समय क्या था कि मजदूरों का हज से जश्यादा सोसन हो रहा था और मैं पता दूँ उस समय के समाज में जो गरीब थे उनके जो अधिकार थे उसका मतलब कि उलंगन हो रहा था उनके अधिकारों को छेल लिया जाता था उन पे मान माने ढंग से उनका सोसन किया जाता था इसलिए इन्होंने अपने जो समाज सुधार बाले काल है उसमें इन्होंने गरीबों की स्थिति को सुधारने की बात की थी या उस पक्ष में इन्होंने काम किया था और देखा जाएता है इन्होंने पूर्ण रूप से वेक्ति बाद की बात की थी जिसमें इन्होंने सभी व वो अमीर है चाहे वो गरीब है इस परकार ही इन्हें प्रमुख वै प्रमुख वै सर्वसेश्ट ब्रिटिस उधारवादी विचार के रूप में माना जाता है तो दोस्तों यही थी टी एच ग्रीन की जीवन पर्चे प्रमुख रचनाएं वैं इनके राज के उपर सिध्धा प्रल्ड़ एफ जीवन फिल्ड़ प्रमुख रंता है यही जी डाता है यहीजे बजयवयों टादा व्रह आता है इसकिए उप्रावों ने ख toutबा़र खबाल्ष्ट है ओ सकतरा है जीवन पेफ जीवन्ग का प्सटाइ भ्रीन का फस्टा यहीजए तो और स्कृते इस प्रे